अच्छा तुम मासे भी मजाग करेगा तेनाली राम की कहानी सुनाने जा रही हों कोई 600 वर्ष पुरानी बात है विजे नगर का समराज सारी दुनिया में प्रसिद्ध था उन दिनों भारत पर विदेशी आक्रमनों के कारण प्रजा बड़ी मुश्किलों में थी हर जग लोगों के दिलों में दुख चिन्ता और गहरी उधेड बुन थी पर विजे नगर के प्रतापी राजा कृष्ण देव राय की कुशल शासन व्यवस्था न्याइप्रियता और प्रजा वत्सलता के कारण महाप्रजा बहुत खुश थी राजा कृष्ण देव राय ने प्रजा में मेहनत और सद्गुणों के साथ-साथ अपनी संस्कृती के लिए स्वाभिमान का भाव पैदा कर दिया था इसलिए विजयनगर की योर देखने की हिम्मत की थी विदेशी आकरांता की नहीं थी विदेशी आकरमनों की आन्दी के आगे विजयनगर एक मजबूत चटान की तरह खड़ा था साथी महालोग साहित और कलाओं से प्रेम करने वाले तथा परिहास प्रियत है उन्ही दिनों की बात है विजयनगर के तेनाली गाओं में एक बड़ा बुद्धिमान और प्रतिफा संपन्द किशोर था उसका नाम था राम लिंगम बहुत हसोर और हाजिर जबाब था वा उसकी हासिपुन बातें और मजाक तेनाली गाओं की लोगों को खुब आनन्दित करते थे राम लिंगम खुद ज्यादा हस्ता नहीं था पर धीरे से कोई एफी जदुराई की बात कहता कि सुनने वाले हस्ते हस्ते लोट पोठ हो जाते उसकी बातों में छिपा हुआ व्यंग और बड़ी सूज भूज होती इसलिए वह जिसका मजाक उड़ाता वह शक्स भी द्वेश भूल कर औरों के साथ खिल खिला कर हसने लगता था यहां तक कि अक्सर राह चलती लोग भी रामलिंगम की कोई चतुराई की बात सुनकर हस्ते हस्ते लोट पोठ हो जाते अब तो गाओं की लोग कहने लगे थे बड़ा अध्भूत बालक है या हमें तो लगता है कि यह रोते हुए लोगों को भी हसा सकता है रामलिंगम कहता पता नहीं रोते हुए लोगों को हसा सकता हूँ की नहीं पर सोते हुए लोगों को जरूर सकता हूँ सुनकर आसपास खड़े लोग ठठा कर हसने लगे यहां तक की तिनाली गाउं में जो लोग बाहर से आते उन्हें भी गाउं की लोग राम लिंगम के अजब अजब किस्से और कारणा में सुनाया करते थे सुनकर वे भी खिलखिला कर हसने लगते और कहते तब तो यह राम लिंगम सच्छमुश अद्भुत है हमें तो लगता है कि पत्थरों को भी यह हसा सकता है गाओं के एक बुज़ुर्ग ने कहा भाई हमें तो लगता है कि यह घूमने के लिए पास के जंगल में जाता है तो वहां के पेड़ पौधे और फूल पत्ते भी इसे देखकर जरूर हस पड़ते होंगे एक बार की बात है राम लिंगम जंगल में घूमता हुआ मा दुर्गा के एक प्राचीन मंदिर में गया उस मंदिर की मान्यता थी और दूर-दूर से लोग वहां मा दुर्गा का दर्षन करने आया करते थे रामलिंगम भीतर गया तो मा दुर्गा की अद्पुत मूर्ती देखकर मुग्ध रह किया मा के मुख मंडल से प्रकाश फूर्च रह था रामलिंगम की मानो समाधी लग गई फिर उसने दुर्गा माता को प्रणाम किया और चलने लगा तभी अचानक उसके मन में एक बात अटक गई मादुर्गा के चार मुखते आठ पुजाय थी इसी पर उसका ध्यान गया और अगले ही पल उसकी बड़े जोर से हसी छूट गई देखकर मादुर्गा को बड़ा कौतुक हुआ वे उसी समय मुर्ती से बाहर निकल कर आई और रामलिंगम के आगे प्रकट हो गई बोली बालक तु हसता क्यों है रामलिंगम मादुर्गा को साक्षात सामे देखकर एक पल के लिए तो सहम गया पर फिर हसते हुए बोला शमा करे माद एक बात याद आ गई इसलिए हस रहा हूँ कौन सी बात बता तो भला मादुर्गा ने पुछा इस पर रामलिंगम ने हसते हसते जवाब दिया और चार मुख हैं और भुजाएं भी आठ हैं तो जब जुकाम हो जाता होगा तो आपको और भी ज्यादा मुसीबत रामलिंगम की बात पूरी होने से पहले ही मादुर्गा खिल खिला कर हस पड़ी बोली हट पगले तुम माँ से भी मजा करता है फिर हसते हुए उन्होंने कहा पर आज मैं समझ गई हूँ कि तुम में हासी की बड़ी अनोखी सिद्धी है अपनी इसी सूजबूज और हासी के बल पर तु नाम कमाएगा और बड़े-बड़े काम करेगा पर एक बात याद रख अपनी इस हासी वृति का किसी को दुख देने के लिए प्रयोग मत करना सबको हसाना और दूसरों की भलाई के काम करना जा तू राजा कृष्ण देव राय के दर्बार में जा वही तेरी प्रतिभा का पूरा सम्मान करेंगे उस दिन राम लिंगम दुर्गा मा के प्राजीन मंदिर से लोटा तो उसका मन बड़ा हलका फुलका था लोटकर उसने मा को यह अनुखा प्रसंग बताया सुनकर मा चकित रह गई और फिर होते होते पूरे तेनाली गाउं में यह बात फैल गई कि राम लिंगम को मा दुर्गा ने बड़ा अद्पुत वर्दान दिया है यह बड़ा नाम कमाएगा और बड़े बड़े काम करेगा उसके साथ ही तिनाली गाउं का नाम भी उच्चा होगा कहानी समाप अगर कहानी पसंद है तो इसे लाइक सबस्क्राइब और शेयर जरूर करें